एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे इस YouTube channel Nitesh Education27 पर। फ्रेंड्स, मैं इस चैनल पर UGC NET paper first and paper two education की तैयारी करवाता हूँ। साथ ही साथ all over India PhD admissions and all type of teaching vacancies like professor, associate professor, assistant professor, साथ ही साथ NTA UGC NET से रिलेटेड किसी प्रकार के रेगुलर अपडेट्स आप लोगों को देता रहता हूँ। तो मेक श्योर आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर कर लीजिए। स्टार्ट करते हैं। तो स्टूडेंट्स, हम लोग क्लास क्लासेस में डिस्कस कर रहे थे most important MCQs on Research Methodology. क्यों डिस्कस कर रहे थे? For upcoming PhD entrance examinations and UGC NET examination जो आपका 2022 होने वाला है, उसके लिए हम लोग जो है MCQs डिस्कस कर रहे थे। यहाँ पर आपको बताना चाहता हूँ, यहाँ पर जो मैं MCQs डिस्कस करता हूँ ये on the basis of previous year UGC NET examination के क्वेश्चंस हैं और साथ ही साथ PhD एडमिशन्स में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं उसी के रिगार्डिंग वही प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस यहाँ पर हम लोग डिस्कस करते हैं, डिस्कस कर रहे हैं, ताकि आपका जो आने वाले एग्ज़ाम है उसके लिए अच्छे से आपका प्रिपरेशन हो जाए। तो ये वीडियो क्यों इंपॉर्टेंट है? UGC NET examination और अपकमिंग PhD एग्जामिनेशन, साथ ही साथ किसी भी प्रकार की टीचिंग वैकेंसीज जहाँ पर रिसर्च के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उसके मद्देनज़र ये इंपॉर्टेंट वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। स्टार्ट करते हैं। जैसा कि फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, देखिए क्वेश्चन क्या है, दोनों मीडियम में है तो आपको समझने में दिक्कत नहीं होगी। इंग्लिश और हिंदी दोनों मोड में मैंने यहाँ पर इंक्लूड कर रखा है तो आपको समझने में दिक्कत नहीं होगी। फर्स्ट क्वेश्चन है आज का, a researcher is studying group process of software startup developers by staying with them and like them for six month, which of the following is used by her. यानी कि अगर हिंदी में क्वेश्चन को बात करें तो लिखा है, देखिए, एक शोधकर्ता, शोधकर्ती सॉफ्टवेयर स्टार्टअप विकसित करने वालों की समूह प्रक्रिया का अध्ययन छः माह तक उनकी तरह उनके साथ रह कर कर रही है, वह निम्नलिखित में से किसका प्रयोग कर रही है? ऑप्शन है ग्राउंडेड सिद्धांत का, बी, बी सेकंड ऑप्शन है निर्जातीय वर्णन, थर्ड है कथनात्मक विश्लेषण और फोर्थ है घटना विज्ञान संबंधी शोध यानी फेनोमेनोलॉजिकल रिसर्च। तो इसका जो राइट आंसर है पहले वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। ऑप्शन नंबर टू इसका राइट आंसर है। एथनोग्राफिक स्टडी का ये एग्जाम्पल है, यानी जब कोई शोधकर्ता या शोधकर्ती किसी समूह प्रक्रिया का अध्ययन करती है, किसी खास संस्कृति का अध्ययन करती है या कि, तो ये क्या कहलाता है आपका, ये नृजातीय वर्णन कहलाता है, एथनोग्राफी कहलाता है। डिटेल इन्फॉर्मेशन की बात करें तो यहाँ पर मैंने सारे ब्रांचेस लिख रखे हैं क्वालिटेटिव रिसर्च के। ये जितने भी पार्ट हैं ये क्वालिटेटिव रिसर्च के ही पार्ट हैं, जिसमें से एथनोग्राफी की बात करें पहले हम लोग तो एथनोग्राफी जैसा कि आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, है क्या देखिए, describing cultural characteristics of a group of people, यानी कि व्यक्तियों के समूह की सांस्कृतिक विशेषताओं का वर्णन करना, उनका अध्ययन करना क्या कहलाता है, एथनोग्राफी कहलाता है। या सीधी सी बात करें साधारण सी भाषा में तो मानव जाति का अध्ययन करना ही क्या कहलाता है, एथनोग्राफी कहलाता है। ठीक है, इसका जो ओरिजिन है यहाँ कहाँ से, कहाँ से यह उद्भव हुआ है, एंथ्रोपोलॉजी से। ठीक है, यानी मानव शास्त्र से यह उद्भव हुआ है और एथनोग्राफी को ही हम लोग कल्चरल एंथ्रोपोलॉजी भी बोलते हैं, कल्चरल एंथ्रोपोलॉजी भी बोलते हैं या फिर नेचुरलिस्टिक इंक्वायरी भी कहते हैं। एथनोग्राफी को हम लोग नेचुरलिस्टिक इंक्वायरी भी कहते हैं। तो ये सब नाम याद रखिएगा, आगे आने वाले एग्जाम्स में पूछा जा सकता है, इसलिए मैं एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ यहाँ पर। तो एथनोग्राफी को हम लोग नेचुरलिस्टिक इंक्वायरी भी कहते हैं, ठीक है। ये एक स्टडी ऑब्जर्वेशन मेथड है, ठीक है, यह एक ऑब्जर्वेशन मेथड है जिसका उपयोग शैक्षिक व्यवहारों के अध्ययन में करते हैं, है ना, या किसी भी culture, community and multi cultural education से संबंधित अध्ययन करता है। बाकी के टाइप्स की बात करें तो फेनोमेनोलॉजी देखिए क्या है। जब हम describing individual experience of phenomena, मतलब जब हम किसी व्यक्ति विशेष के अनुभवों का अध्ययन करते हैं, उसके विवरण करते हैं, तो ये कहलाता है फेनोमेनोलॉजी, ठीक है। इसका ओरिजिन क्या है? फिलॉसफी है। इसी तरीके से नैरेटिव क्या है? जब हम किसी व्यक्ति विशेष के जीवन का वर्णन करते हैं, स्टोरीज देखिए क्या लिखा है, describing people's life stories to add और अंडरस्टैंडिंग टू our understanding, यानी अपनी समझ के लिए हम जब दूसरे की जीवन वृत्ति का वर्णन करते हैं तो वो नैरेटिव इंक्वायरी कहलाता है। इसका ओरिजिन कहाँ से है? Human story telling and education. Case study की बात करें तो देखिए क्या है, addressing research questions through in depth analysis. Case study क्या है? एक इन डेप्थ एनालिसिस मेथड है। देखिए ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि केस स्टडी का नेचर कैसा है, तो ये गहन विश्लेषण करता है, इन डेप्थ एनालिसिस, ठीक है, किसी खास समस्या का अध्ययन करता है ये। मल्टी इसका डिसिप्लिनरी ओरिजिन क्या है? मल्टी डिसिप्लिनरी है ये, ठीक है। ग्राउंडेड थ्योरी का देखिए काम क्या है। ग्राउंडेड थ्योरी का काम है inductively generating a theory describing a phenomena. किसी भी फेनोमेना को डिस्क्राइब करने के लिए एक सिद्धांत का निर्माण किया जाता है ग्राउंडेड थ्योरी के अंतर्गत, ठीक है। ये एक हाइपोथेटिकल डिडक्टिव अप्रोच होता है, ये एक हाइपोथेटिकल एच डी लिख रहा हूँ, ये हाइपोथेटिकल डिडक्टिव अप्रोच होता है। और अगर हम बात करें इसको दिया किसने है तो हम बोल बोल सकते हैं बार्ने ग्लेजर, बार्ने ग्लेजर, साथ ही साथ आपका बार्ने ग्लेजर और एंसेल्म स्ट्रॉस के द्वारा दिया गया है, इसलिए इन्हें डिस्कवरी ऑफ ग्राउंडेड थ्योरी का जनक कहा जाता है। तो इसका जो स्क्रीनशॉट है मैंने अपने Telegram group Nitesh education 27 पे भी डाल रखा है, तो आप वहां से जाकर इसे डाउनलोड करके देख सकते हैं डिटेल में। यहाँ पर केवल मैंने खास खास बिंदुओं पर चर्चा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपकी स्क्रीन पर, testing the scientific hypothesis is impossible due to need of auxiliary assumptions, what is this associated with. यानी कि यह कथन किसका है या यह किससे संबंधित है। वैज्ञानिक परिकल्पना का परीक्षण सहायक पूर्व धारणाओं की आवश्यकता के कारण असंभव है, तो यह किससे संबंधित है। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड इसका राइट आंसर है। ये ड्वेम क्वाइन हाइपोथे ड्वेन क्वाइन थीसिस कहलाता है कि वैज्ञानिक परिकल्पना का परीक्षण सहायक पूर्वधारणाओं की आवश्यकताओं के कारण असंभव है।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका पूछा गया है, making decisions by the use of mental shortcuts that focus on one aspect of a problem while ignoring others refers to which one of the following. यानी कि ऐसा मानसिक शॉर्टकट जो समस्या के एक पहलू पर ध्यान केंद्रित करता है जबकि दूसरे पहलुओं को नज़रअंदाज कर देता है, का प्रयोग करते हुए निर्णय करना निम्न में से क्या कहलाता है या किससे संबंधित है। ऑप्शन है आपका फ्रेमिंग, टू है बिलीफ प्रिजर्वेरेंस, और सी है, थर्ड है ह्यूरिस्टिक्स, और फोर्थ है मेंटल सेट। तो इसका जो राइट आंसर है इसे हम लोग ह्यूरिस्टिक्स कहते हैं, स्वतः शोध या स्वानुभाविक शोध प्रणाली कहते हैं। ऑप्शन नंबर थर्ड जो है इसका राइट आंसर होगा। इसके बारे में थोड़ा डिटेल जान लेते हैं। तो देखिए ह्यूरिस्टिक्स है क्या। ह्यूरिस्टिक्स में हम लोग शॉर्ट टर्म सॉल्यूशन की खोज करते हैं, मेंटल शॉर्टकट्स को यूज़ करते हैं और speed up decision making, decision making के बारे में देखते हैं। ये देखिए, ये जो ह्यूरिस्टिक मेथड है कहाँ से इमर्ज हुआ, तो this method was advocated by professor H E Armstrong. Professor H E Armstrong द्वारा इस मेथड को खोजा गया है। कभी-कभी ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। और ह्यूरिस्टिक का मतलब क्या होता है, देखिए the word heuristic is derived from the Greek word heuriska which means to find out. Heuristic का मतलब होता है खोज करना, to find out. It is also known as the inquiry method. Heuristic method को ही हम लोग इंक्वायरी मेथड के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो है बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। A group of sixty newly diagnosed diabetic patients were tested for anxiety using a standardized inventory. They were retested for anxiety again after months using the same inventory. The mean difference in anxiety was evaluated by a suitable t-test. The degree of freedom associated with the t-test would be. एक क्वेश्चन को केवल लंबा इन्होंने कर दिया है, लेकिन बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। ये कह रहे हैं कि मधुमेह के मरीजों की जो संख्या है साठ है, यानी साठ मधुमेह के मरीजों को मनश्चिंता परीक्षण की सहायता से मापन किया गया। ठीक है, उनकी टेस्टिंग की जाए की गई, यानी ग्रुप में कितने लोग थे, साठ लोग थे। एक महीने बाद उन्हीं मरीजों का उसी परीक्षण की सहायता से पुनः परीक्षण कर लिया गया, यानी जो टेस्ट इन्हीं मरीजों पर अप्लाई किया गया टी वन, उसी को एक महीने बाद फिर से अप्लाई किया गया उन्हीं मरीजों पर। तो क्या हुआ, दोनों परीक्षण के मध्यमान अंतर को टी परीक्षण की सहायता से निर्धारित कर दिया गया, यानी जो मीन डिफरेंस आया उसे टी टेस्ट से निकाल लिया। अब ये कह रहे हैं इस टी परीक्षण से संबंधित मुक्ति प्रमाण संख्या क्या होगी। देखिए ये इतना का क्वेश्चन केवल फालतू था, आपको केवल सिक्सटी से मतलब है। यहाँ पर केवल the degree of freedom associated पूछा गया है, यानी डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना होगा, इसका क्वेश्चन केवल इतना सा है, ये पूछा गया है। तो सबसे पहले तो इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर थर्ड है, डिग्री ऑफ फ्रीडम इसकी फिफ्टी नाइन होगी। अब ये कैसे होगी और डिग्री ऑफ फ्रीडम होता क्या है पहले वो डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए डिग्री ऑफ फ्रीडम होता क्या है। Degree of freedom are the number of values in a study that have the freedom to vary.
यानी कि डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या है, ये प्राप्तांकों को स्वतंत्र रूप से परिवर्तित होने से होता है। यानी कि किसी भी समूह में स्वतंत्र मात्रा से क्या तात्पर्य है, प्राप्तांकों यानी स्कोर्स को, स्कोर्स को स्वतंत्र रूप से परिवर्तित, यानी फ्रीडम टू वेरी। केवल ये लाइन याद रखिए कि किसी भी ग्रुप में फ्रीडम टू वेरी से रिलेटेड होता है डिग्री ऑफ फ्रीडम। यानी degree of freedom is in a statistical calculation represents how many values involve in a calculation have the freedom to vary. ठीक है, यानी कितने कैलकुलेशन ऐसे हैं जो कि वेरी करने के लिए फ्री हैं ग्रुप में। तो इसका जो सिंपल सा फार्मूला होता है डिग्री ऑफ फ्रीडम का, एन माइनस वन, केवल ये याद रखिए, एन माइनस वन फार्मूला होता है। अब ग्रुप में कितने लोग हैं, देखिए सिक्सटी लोग हैं, तो डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना हो जाएगा, एन के जगह हम रख देंगे यहाँ sixty minus one, that is fifty nine. यानी यही आंसर जो आ रहा था फिफ्टी नाइन, ऑप्शन नंबर थर्ड इसका राइट आंसर होगा। तो डिग्री ऑफ फ्रीडम निकालने का सही फार्मूला क्या है, एन माइनस वन कर देना है, मतलब जो भी नंबर हो ग्रुप का उसमें से एक घटा देना है तो डिग्री ऑफ फ्रीडम आ जाएगा। तो ये था देखिए जब एक ग्रुप दिया हो, लेकिन जब मान लीजिए कई ग्रुप दे रखे हों, ठीक है, कंटिजेंसी टेबल दे रखा हो, तो यहाँ पर फार्मूला चेंज हो जाता है। डिग्री ऑफ फ्रीडम का फार्मूला क्या हो जाता है, R minus one into C minus one, यानी रो माइनस वन, जितने रो हों रो में से एक घटा देंगे और जितने कॉलम हो कॉलम में से एक घटा देंगे, तो row minus one C minus one formula हो जाता है। अब मान लीजिए आगे चलकर क्वेश्चन कंटिजेंसी टेबल से रिलेटेड आ जाए और उसका डिग्री ऑफ फ्रीडम पूछा हो, तो R minus one into C minus one कर दीजिएगा, वो डिग्री ऑफ फ्रीडम उसके लिए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका पूछा गया है, थोड़ा सा इसको बड़ा कर दे रहा हूँ। <clears throat> Which of the following are considered in favour of scientific realism, यानी कि वैज्ञानिक यथार्थवाद के पक्ष में किस किस को समझा जाता है। तो ऑप्शन है आपका कोरोबोरेशन, बी है एम्पिरिसिज्म, सी है मिरेकल आर्ग्यूमेंट, डी है सेलेक्टिव ऑप्टिमिज्म। हिंदी में क्वेश्चन को देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किस किस को वैज्ञानिक यथार्थवाद के पक्ष में समझा जाता है, यानी जो वैज्ञानिक यथार्थवाद है किसका समर्थन करता है। ऑप्शन ए है संपुष्टि, बी है आनुभविक, सी है चमत्कार तर्क, डी है चयनात्मक आशावाद। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट आंसर है। ऑप्शन नंबर फोर का मतलब ये है ए, सी और डी, यानी कि जो वैज्ञानिक यथार्थवाद है, साइंटिफिक रियलिज्म है, उसका सपोर्ट कौन-कौन से ऑप्शन करते हैं आपका। ऑप्शन नंबर ए यानी कोरोबोरेशन, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका सपोर्ट करता है। Option number C miracle argument और option number D selective optimism. A, C और डी ये जो है सपोर्ट करते हैं किसको, साइंटिफिक रियलिज्म को, एम्पिरिज्म नहीं करता है। अब होता क्या है साइंटिफिक रियलिज्म, इसको देख लेते हैं।
तो देखिए क्या होता है साइंटिफिक रियलिज्म अपने सबसे सामान्य रूप में वैज्ञानिक यथार्थवाद क्या है? वह विचारधारा है जो मानती है कि विज्ञान के द्वारा वर्णित संसार यथार्थ संसार है। यानी वैज्ञानिक यथार्थवाद क्या कहता है कि साइंस के द्वारा जो प्रूफ है वही ट्रू है, वही रियल है और वही संसार है। उनके अनुसार यथार्थ प्रवाह प्रवाहमय है। ये क्या कहते हैं? ये फ्लू फ्लुएबल है, फ्लूइड है, है ना, हमेशा बदलता रहता है, मतलब सच जो है परिवर्तित होता रहता है, ये फिक्स्ड नहीं है, यह परिवर्तनशील है और इसके किसी निश्चित रूप को जानना असंभव है। यानी कि सत्य को, सत्य का कोई फिक्स्ड फॉर्म नहीं है, इससे को निश्चित रूप को जानना असंभव है। अतः वह यह परिकल्पित करता है कि यथार्थ मानव मन की उपज नहीं है। ये क्या कहता है? यथार्थ जो रियलिटी है मानव मन की उपज नहीं है। तो ऑप्शन नंबर ए, सी और डी यानी संपुष्टि, चमत्कार तर्क और चयनात्मक आशावाद इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हम्म in the independent groups design selective subject loss occurs because of which of the following. Hindi में क्वेश्चन देख लेते हैं पहले। देखिए, स्वतंत्र समूह अभिकल्प में निम्नलिखित में से किन कारणों से चयनित प्रतिभागी हानि होती है? यानी यहाँ पर बताना है जो आपका इंडिपेंडेंट ग्रुप डिज़ाइन होता है, स्वतंत्र समूह अभिकल्प जो होता है, उसमें किन कारणों से चयनित प्रतिभागी हानि होती है। ऑप्शन ए है सभी स्थितियों में प्रतिभागी भिन्न भिन्न कारणों से निकल जाते हैं। सेकंड है प्रतिभागी के अभिलक्षण प्रतिभागी के निकल जाने के लिए उत्तरदायी होते हैं। थर्ड है सभी स्थितियों में प्रतिभागी एक समान रूप से निकल जाते हैं। और डी है प्रतिभागी के अभिलक्षण प्रतिभागी हानि से स्वतंत्र हैं। ठीक है, तो एक बार इसको इंग्लिश में भी ऑप्शन देख लीजिए ताकि इंग्लिश मीडियम वालों को भी समझ में आए। सब्जेक्ट और लॉस्ट डिफरेंटली अक्रॉस कंडीशन। ठीक है, नेक्स्ट है आपका subject characteristics are responsible for subject loss. C है subject are lost uniformly across condition और डी है subject characteristics are independent of subject loss. तो इसका जो राइट आंसर है केवल ए एंड बी इसका जो है आ, सही आंसर होगा, A and B. Option number first इसका जो है राइट आंसर होगा। कैसे राइट होगा इसको देख लेते हैं। ऑप्शन नंबर फर्स्ट और ए एंड बी, यानी देखिए यहाँ इंडिपेंडेंट ग्रुप डिज़ाइन कह रहा है कि सब सब्जेक्टिव सब्जेक्ट लॉस अकर्स, क्यों हानि होती है? पहला सब्जेक्ट और लॉस डिफरेंटली अक्रॉस कंडीशन, यानी कि ए एंड बी का मतलब एक तो सब्जेक्ट सभी स्थितियों में प्रतिभागी भिन्न भिन्न कारणों से निकल जाते हैं, एक कारण ये है, और दूसरा प्रतिभागी के अभिलक्षण प्रतिभागी के निकल जाने के लिए उत्तरदायी होते हैं। ये दो आंसर जो हैं इसका राइट आंसर है, बाकी के सी और डी रॉन्ग है। ठीक है, इसका अगर हम बात करें, देखिए ये जो इंडिपेंडेंट ग्रुप्स होता है, एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, ये इंडिपेंडेंट ग्रुप डिज़ाइन जो है एक्सपेरिमेंटल डिज़ाइन के टाइप्स होते हैं। और इंडिपेंडेंट ग्रुप्स होता क्या है, इसमें using different participants for each condition of the experiment, यानी कि किसी भी एक्सपेरिमेंट के हर कंडीशन के लिए हम लोग डिफरेंट पार्टिसिपेंट्स का यूज़ करते हैं इंडिपेंडेंट ग्रुप्स में, यानी कि कंडीशन वन में अलग पार्टिसिपेंट्स होंगे, तीन लोग हमने अलग लिए और कंडीशन टू में तीन लोग अलग लेंगे, सेम पार्टिसिपेंट्स नहीं होते हैं। मैच्ड पेयर्स में क्या होते हैं, matching each PPT participants with someone who is similar to them, यानी हम लोग सिमिलरिटी के साथ मैचिंग कर देते हैं, यानी कंडीशन वन और टू में एक जैसे, फिर कंडीशन वन और टू में भी एक जैसे, मतलब कोई एक जो सब्जेक्ट्स हैं सेम होते हैं। रिपीटेड मेजर्स में इसी तरीके से क्या देखिए, exposing each PPT to each condition, ठीक है। थ्री टाइप्स ऑफ डिज़ाइन जैसा कि मैंने बता दिया, one group of participants do condition A and the second group of participants do condition B, ठीक है। तो ये था ऑप्शन नंबर फर्स्ट, इसका राइट आंसर है ए एंड बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो है, which is true about coefficient alpha. अब कोफिशिएंट अल्फा के रिगार्डिंग क्या सही है ये बताना है आपको। यहाँ पर अगर हिंदी में इसके ऑप्शन देख लें, यह समानांतर एकांशों के परीक्षण की निम्नतम सीमा है, यह समानांतर एकांशों के परीक्षण की उच्चतम सीमा है, यह अर्धविभाजन विश्वसनीयता के कुल योग का औसत है, या यह अंतः एकांश सहसंबंधों से स्वतंत्र है। तो इसका जो राइट आंसर है सबसे पहले वो मैं आपको बता दूं, ऑप्शन नंबर थर्ड इसका राइट आंसर है, यानी केवल ए एंड सी सही बात बताता है कोफिशिएंट अल्फा के बारे में। यानी कोफिशिएंट अल्फा क्या है, it is a lower bound of a test of parallel items. और थर्ड ऑप्शन सही है इसका, it is an average of all combination of split half reliabilities, यानी कि option number A and C. Hindi में देख लेते हैं तो ए क्या है, यह समानांतर एकांशों के परीक्षण की निम्नतम सीमा होती है, और सी है यह अर्धविभाजन विश्वसनीयताओं के कुल योग का औसत होता है। एडिशनल इन्फॉर्मेशन की बात करें तो देखिए कोफिशिएंट अल्फा आखिर है क्या। A formula that provides an estimate of the reliability of a homogeneous test, यानी कि हो, किसी भी होमोजीनियस टेस्ट की रिलायबिलिटी को इस्टेब्लिश करने के लिए हम लोग कोफिशिएंट अल्फा फार्मूला यूज़ करते हैं। An estimate of the reliability of each dimension in a multi dimensional test. आगे क्या है देखिए कोफिशिएंट अल्फा आगे क्या बताता है, tells you the degree to which the items are inter related, यानी कोई भी आइटम्स आपस में कितने डिग्री के साथ इंटर रिलेटेड हैं ये बताता है। नेक्स्ट है आपका need to consider the number of items, don't just just assume that because the coefficient alpha is large the items are strongly related, यानी जितना ज़्यादा कोफिशिएंट अल्फा की वैल्यू आएगी उतना ही ये क्या शो करता है कि आइटम्स आपस में इंटर रिलेटेड हैं। तो ये होता क्या है देखिए एस्टिमेट ऑफ रिलायबिलिटी, ठीक है। Cronbach's alpha is an indicator of consistency, ये कंसिस्टेंसी को भी बताता है। It's not a measure of homogeneity, it's not a measure of unidimensionality, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका आज का, यहाँ पर टाइप्स ऑफ रिलायबिलिटी दे रखी है और यहाँ सोर्स ऑफ एरर वेरिएंस दे रखा है, यानी कि किस टाइप की रिलायबिलिटी में कौन सा एरर वेरिएंस हो सकता है, सोर्सेस क्या हो सकते हैं। तो इधर देखिए ऑप्शन है टेस्ट रीटेस्ट, बी है अल्टरनेट फॉर्म, डिलीट, सी है कोफिशिएंट अल्फा, डी है कॉन्स कप्पा। और इधर सोर्स ऑफ एरर वेरिएंस है content heterogeneity, inter scorer difference, time sampling और content sampling and time sampling. तो आपको मैचिंग करनी है यहाँ पर कि choose the correct answer from the following options. तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका राइट आंसर होगा, यानी कि थर्ड वाला ए थ्री, यानी टाइम सैम्पलिंग। टेस्ट रिटेस्ट किससे रिलेटेड है? टाइम सैम्पलिंग से रिलेटेड है। आपका बी फोर अल्टरनेट फॉर्म किससे रिलेटेड है? Content sampling and time sampling दोनों से। और सी वन कोफिशिएंट अल्फा, जैसा कि अभी हमने बताया कंटेंट हेट्रोजिनिटी, यानी कि अभी जस्ट मैंने बताया पिछले क्वेश्चन में कि कोफिशिएंट अल्फा हम लोग कब निकालते हैं? जब टेस्ट में आपके होमोजिनिटी होती है, यानी टेस्ट होमोजिनिटी होती है, होमोजीनियस टेस्ट होता है। और यहाँ पर सोर्स ऑफ एरर वेरिएंस क्या है भाई? जाहिर सी बात है जब कंटेंट हेट्रोजीनियस होगा, मतलब आइटम्स समान नहीं होंगे, एक जैसे नहीं होंगे, तो एरर जनरेट हो जाएगा और वो कोफिशिएंट अल्फा में जनरेट होगा। कोन्स कप्पा क्या कहता है? इंटर स्कोरर डिफरेंस किस में आता है? कोन्स कप्पा में, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर थ्री इसका जो राइट आंसर होगा। साथ ही साथ एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपको देना चाहता हूँ। देखिए यहाँ पर मैंने टाइप्स ऑफ रिलायबिलिटी दे रखी है। टेस्ट रीटेस्ट मेथड ये करता क्या है? अ मेजर ऑफ स्टेबिलिटी, ठीक है। Parallel forms a measure of equivalence, parallel forms क्या मेजर करता है? इक्विवेलेंसी, ठीक है। इंटर रेटर क्या कहलाता है? अ मेजर ऑफ एग्रीमेंट। और इंटरनल कंसिस्टेंसी क्या मेजर करती है? A measure of how consistently each item measures the same underlying construct. तो ये है टाइप्स ऑफ रिलायबिलिटी। तो आज हम लोग कुछ क्वेश्चंस हम लोगों ने डिस्कस किए हैं रिसर्च के। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर इससे रिलेटेड किसी भी प्रकार की कोई कंफ्यूजन है किसी भी क्वेश्चन में तो मुझसे कमेंट के द्वारा जरूर जरूर पूछिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। साथ ही साथ UGC NET paper first, paper two education और PhD एडमिशंस किसी प्रकार की रेगुलर नोटिफिकेशन के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर कीजिए। Thank you so much. आपका दिन शुभ हो।